नमस्कार दोस्तो आज हम बना रहे हैं कच्चा आम की रचार दीन या चार कच्चा आम को ठीक से धोके काटके छोटे-छोटे तुक्रे बनाई हैं एक दब्बे में एक चमच नमक थोड़ा सा हमकी तुक्डे और एक चमच नमक और थोड़ा सा हमकी तुक्डे और एक चमच नमक और थोड़ा सा हमकी तुक्डे ऐसे एक बाद एक डालके उपर से एक चमच हल्दी पोडर डालके दिब्बे का धक्कन जालके ठीक से मिलाके रखे श्टो पर एक तोवा रखकर उसमें दो चमाच सरसो के वीज दालके फ्री किजिए और ये चमाच मेती का बीच डालके फ्री किजिए दोनों को एक मिक्सी जर में डालके पोडर बनाईए बनाए हुआ पोडर को आम के तुकडे रखे विए दब्बे में डालके मिलाईए साथ में तीन चमाच लाल मिर्ची पोडर डालके मिलाईए और दो चमाच शक्कर डालके ठीक से मिलाईए स्टाव पर एक कडाई रखके तीन चमाच तेल डालिए तेल गरम होने के बाद एक चमाच सरसो की बीज डालिए सरसो की पूरा खिलने के बाद आठ से दस रसून की बीज तोड़के डालिए और आधा से कम चमच याने क्वाटर स्पून असपाई डड़ा हिंग डालिए रसून के बीज तीक से फ्राई वने के बाद तेल की मिसरन को आम की तुकड़े के डबे में डालके तीक से मिला लिया तो कच्चा आम की अचार खाने के लिए पैर होगा यह मेरा रिसिपी आपको पसंद आये तो तो कुपिया सब्सक्रेब करना न भूलिएगा धन्यवाद करना न भूलिए यह में पैर होगाद करना न भूलिए यह में पैर करना भूलिए झाल झाल